Hello friends, welcome to seekhshit. Last class में हमारा मैटर चैप्टर कंप्लीट हो गया था। अब हम स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट चैप्टर में जो है pure Substances. इसमें आज हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है elements, metals, non metals, metalloids और मिक्सचर्स के बारे में। हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था कि हर जो चीज़ होती है वो मैटर के अंडर आती है, और मैटर में क्या था कि वो छोटे-छोटे पार्टिकल से बना होता है और उन पार्टिकल्स को क्या नाम दिया था? एटम। ठीक है, एटम्स बोला था उनको। अब pure Substances और एटम में क्या रिलेशन है? pure Substances वो सब्सटेंसेस होते हैं जो सिंगल एक ही काइंड ऑफ एटम से बने होते हैं। ठीक है, तो pure substances one which is made up of only one kind of particle, atoms और मॉलिक्यूल, सिर्फ एक ही काइंड ऑफ एटम से जो बना होता है उसे बोलते हैं pure Substances. ठीक है, जैसे एग्जाम्पल है हाइड्रोजन। ठीक है, हाइड्रोजन में क्या होता है कि वो सिर्फ एक हाइड्रोजन, ये पूरा जो है ये हाइड्रोजन एटम ही है, इसमें कोई और एटम या कोई और पार्टिकल इंक्लूडेड नहीं है। तो ये हाइड्रोजन जो है ये pure Substance के अंडर आता है। ठीक है, और जितने भी एलिमेंट्स हैं, जितने भी कंपाउंड्स हैं, वो सब pure Substances के अंडर आते हैं, because वो सिर्फ एक काइंड ऑफ पार्टिकल से ही बने होते हैं। एलिमेंट्स और कंपाउंड्स के बाद बारे में हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। फॉर द टाइमिंग इतना देखिए कि जो एलिमेंट्स है, जो कंपाउंड्स है, वो सिर्फ एक काइंड ऑफ पार्टिकल से ही बने होते हैं। और ये जो सब्सटेंसेस होते हैं इनके अंदर यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन होती है। यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन का मतलब है कि जो पूरा पार्टिकल है ये इवनली स्प्रेड होता है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे ये ज़्यादा कंसंट्रेटेड है, यहाँ पे ये कम कंसंट्रेटेड है। ठीक है, तो इसके अंदर जो जितना भी कॉम्पोजिशन है इसका पूरा यूनिफॉर्म होता है, पूरा इवन स्प्रेड होता है ये। ठीक है, इसके और एग्जाम्पल हैं जैसे ऑक्सीजन है, कार्बन है, ये सब जो है ये pure Substances के अंडर आते हैं क्योंकि ये सिर्फ एक ही काइंड ऑफ पार्टिकल से ही बने होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास एलिमेंट्स। एलिमेंट्स क्या होते हैं? एलिमेंट्स बेसिकली वो सब्सटेंसेस होते हैं जिनको हम फर्दर स्प्लिट नहीं कर सकते हैं बाय एनी केमिकल मींस, यानी कि उनको हीट अप करके, उनको लाइट प्रोवाइड करके, उनके थ्रू इलेक्ट्रिसिटी पास करके हम उसको फर्दर स्प्लिट नहीं कर सकते हैं। क्यों स्प्लिट नहीं कर सकते हैं? क्योंकि वो ऑलरेडी ही अपने सिंप्लीफाइड फॉर्म में होते हैं। अभी हमने पीछे पढ़ा था हाइड्रोजन के बारे में। हाइड्रोजन एक एटम था, हमने पढ़ा था pure Substance के अंडर था। क्यों था? क्योंकि वो single one kind of atom से ही बना होता है। ठीक है, ये ऑलरेडी ही अपने सिंप्लीफाइड फॉर्म में है कि इसको फर्दर किसी भी मीन से हीट करके या इसको इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक एनर्जी पास करके इसको ब्रेक नहीं किया जा सकता। और उन सब्सटेंसेस को क्या बोलते हैं? एलिमेंट्स। ठीक है, इसमें और फर्दर एग्जाम्पल हैं जैसे हीलियम है, नियॉन है, पोटेशियम, एल्यूमिनियम, बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनको फर्दर स्प्लिट नहीं किया जा सकता है बाय एनी केमिकल मीन्स। और ये जो एलिमेंट्स हैं एट प्रेजेंट हमारे पास जो अवेलेबल हैं वो हैं 115 ऐसे एलिमेंट्स हैं, ठीक है, जिसमें से 92 एलिमेंट्स वो हैं जो मदर नेचर, हमारी नेचर ने हमें प्रोवाइड किए हैं, जैसे ऑक्सीजन गैस है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है, ठीक है, ये सब गैसेस जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट गैसेस हैं, ठीक है, ये जो है मदर नेचर ने हमें प्रोवाइड किए हैं। और इसमें से ऐसे 23 एलिमेंट्स ऐसे हैं जो आर्टिफिशियली प्रिपेयर किए गए हैं, यानी कि जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने अपने केमिकल मीन्स से इनको बनाया गया है और इन एलिमेंट्स को बोलते हैं सिंथेटिक एलिमेंट्स, ठीक है। फॉर एग्जांपल इसमें देखिए जैसे प्लूटोनियम है, प्लूटोनियम एक ऐसा एलिमेंट है जिसको सिंथेटिकली बनाया गया है फॉर न्यूक्लियर रिएक्टर्स। बेसिकली ये न्यूक्लियर रिएक्टर्स में काम आता है, एटम बॉम्ब्स वगैरह बनाने के लिए काम आता है, ठीक है। तो एलिमेंट्स क्या आते हैं? एलिमेंट्स वो Substances है जिनको फर्दर स्प्लिट नहीं कर सकते हैं। अब एलिमेंट्स के तीन मेन पार्ट्स हैं। सबसे पहले है इसमें मेटल्स, फिर है नॉन मेटल्स, फिर है मेटलॉइड्स। अब इनके बारे में हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास नॉन मेटल्स। नॉन मेटल्स क्या होते हैं? ठीक है, अभी हमने पढ़ा था कि किसी भी एलिमेंट को मेटल्स की फॉर्म में आने के लिए तीन बेसिक प्रॉपर्टी पोजेस करनी पड़ती है, ठीक है। तो ऐसे एलिमेंट जो वो तीन बेसिक प्रॉपर्टी जो थी मेलेबिलिटी, डक्टिलिटी और they are good conductors of electricity. तो ऐसे एलिमेंट्स जो ये तीनों प्रॉपर्टी पोजेस नहीं करते हैं वो क्या होते हैं, उनको बोलते हैं नॉन मेटल्स, ठीक है। इसमें एग्जांपल ऐसे कार्बन है, हाइड्रोजन है, सल्फर है, ये सारे और भी बहुत सारे ऐसे नॉन मेटल्स हैं, ठीक है, जो ना ही मेलेबल होते हैं यानी कि उनको शीट्स में कन्वर्ट नहीं कर सकते, ना ही वो डक्टाइल होते हैं यानी कि उनको वायर्स की फॉर्म में कन्वर्ट नहीं कर सकते, और they are bad conductors of electricity. तो ये सब जिसमें आ, किसके अंडर आते हैं, ये सब नॉन मेटल्स के अंडर आते हैं, ठीक है। अब जैसे जितने भी नॉन मेटल्स हैं बेसिकली सॉलिड और गैशियस फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन जो ब्रोमाइन है वो ही एक ऐसा नॉन मेटल है जो लिक्विड फॉर्म में एग्जिस्ट करता है रूम टेम्परेचर में, ठीक है। बाकी जितने भी नॉन मेटल्स हैं वो या सॉलिड्स या गैशियस फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल कार्बन है, सल्फर है, ये जितने भी नॉन मेटल्स हैं ये गैशियस या सॉलिड फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। अब जैसे ये पिक्चर है ये बेसिकली कोल की है, ठीक है। कोल जो होता है ये कार्बन का सॉलिडिफाइड फॉर्म होता है। कार्बन एक नॉन मेटल है, उसको बहुत ही लॉन्ग टाइम के लिए अंडर हीट एंड प्रेशर, ठीक है, उसको सॉलिड सॉलिडिफाई करके कोल की फॉर्म में चेंज किया जा सकता है। अब कोल का देखा, अगर कोल को अगर हम बीट करें, तो उसको शीट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं, वो छोटे छोटे पीसेस में ब्रेक हो जाएगा, यानी कि वो मेलेबल नहीं होता है। उसको वायर्स के फॉर्म में चेंज कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं, तो means they are non ductile. और ना ही वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं, यानी कि जो कोल है वो एक तरह से नॉन मेटल है, यानी कि कार्बन जो है वो एक तरह से नॉन मेटल है, ठीक है। अब जो नॉन मेटल्स होते हैं नॉन लस्ट्रस, यानी कि शाइनी नहीं होती, बहुत ही इनका डल अपीयरेंस होता है, ठीक है, बहुत ही डल लगते हैं, और ना ही सोनोरस होते हैं, यानी कि वो साउंड भी प्रोड्यूस नहीं करते। अगर कोल के ऊपर मार के देखें तो वो साउंड प्रोड्यूस नहीं करेगा। एलिमेंट्स का थर्ड टाइप है मेटलॉइड्स। मेटलॉइड्स क्या होते हैं? मेटलॉइड्स वो एलिमेंट्स होते हैं जो कुछ प्रॉपर्टी मेटल्स की शो करते हैं और कुछ प्रॉपर्टीज नॉन मेटल्स की शो करते हैं, ठीक है। जैसे एग्जांपल है इसमें बोरॉन। बोरॉन एक ऐसा एलिमेंट है जो मेटलॉइड है, इसमें कुछ प्रॉपर्टी मेटल्स की होती हैं और कुछ प्रॉपर्टी नॉन मेटल्स की होती हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इसकी जो मेटालिक प्रॉपर्टी है वो है लस्ट्रस, ठीक है, बहुत ज़्यादा ये शाइनी अपीयरेंस है इसका, जैसे फोटो पिक में आप देख सकते हैं, ठीक है। और इसकी नॉन मेटालिक प्रॉपर्टी है कि ये इंसुलेटर्स, यानी कि they are, it is a bad conductor of electricity at low temperature, यानी कि अगर टेम्परेचर कम है तो ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टीज़ की मेटल की होगी, ये प्रॉपर्टीज़ की नॉन मेटल की होगी। तो दोनों ऐसे एलिमेंट्स जो दोनों की प्रॉपर्टी शो करते हैं उनको क्या बोलते हैं? मेटलॉइड्स, ठीक है। और इन मेटलॉइड्स को सेमी मेटल्स भी बोलते हैं। नेक्स्ट इसमें टॉपिक है हमारे पास वो है मिक्सचर्स। मिक्सचर्स क्या होते हैं? एक ऐसा सब्सटेंस जिसको दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट्स या कंपाउंड्स को कंबाइन करके बनाया जाता है, बट उनको केमिकली कंबाइन नहीं किया जाता है। केमिकली कोई भी केमिकल मेथड उसमें यूज़ नहीं किया जाता है, उसको फिजिकल प्रोसेसेस से मिक्स किया जाता है, कंबाइन किया जाता है। उन सब्सटेंसेस को क्या बोलते हैं? मिक्सचर्स बोलते हैं, ठीक है। और इनकी जो प्रॉपर्टी है, जो एलिमेंट्स मिक्स करके एक नया, दो एलिमेंट्स को मिक्स करके एक नया मिक्सचर बनाया गया है, तो उनके जो कंपोनेंट्स उसमें यूज हुए हैं उनकी जो प्रॉपर्टीज है वो चेंज नहीं होती है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने नमक लिया प्लस वाटर, नमक और पानी को मिला के मैंने इसका एक सॉल्ट सोल्यूशन बना दिया, ठीक है। तो इसमें जो इसके कंपोनेंट्स हैं, यानी कि जो सॉल्ट है, जो वाटर है, ये जो इसमें सोल्यूशन बन के इसकी जो प्रॉपर्टी है वो चेंज नहीं होंगी, यानी कि सॉल्ट अपनी प्रॉपर्टी शो करेगा और वाटर जो है वो अपनी प्रॉपर्टी शो करेगा, ठीक है। तो इसकी प्रॉपर्टीज चेंज नहीं होती है। अब जो इसमें एलिमेंट्स हैं वो इनडेफिनिट प्रोपोर्शन में मिक्स किए जाते हैं, यानी कि कोई फिक्स्ड वॉल्यूम नहीं है। यानी कि अगर हमने जैसे इसी एग्जांपल में देख लीजिए, अगर मैंने वाटर का एक पूरा ग्लास लिया तो सॉल्ट में पूरा ग्लास भर के नहीं लूँगी, मैंने हो सकता है हाफ टी स्पून ले लिया या एक फुल टीस्पून ले लिया, ठीक है। तो दोनों के मतलब कि इसकी जो प्रोपोर्शन है वो फिक्स्ड नहीं होती हैं, अलग अलग प्रोपोर्शन में इनको मिक्स किया जा सकता है, ठीक है। इसका एक और एग्जांपल है, जैसे एयर है। Air a mixture of gases हैं, बहुत सारी गैसेस अवेलेबल होती हैं, ऑक्सीजन हो गया, nitrogen, carbon dioxide, water vapours, बहुत सारी गैसेस का मिक्सचर होता है एयर, ठीक है। और इसकी जो प्रोपोर्शन है वो फिक्स्ड नहीं होती है, ठीक है। कैसे फिक्स नहीं होती इसे? क्योंकि नाइट्रोजन जो है वो 78% अवेलेबल है एयर में, नाइट्रोजन जो है वो 78% होती है, और जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो सिर्फ 0.03% होती है, ठीक है। और जो ऑक्सीजन है वो 21% होती है। मीन्स कि जो इनकी प्रोपोर्शन है वो फिक्स्ड नहीं है, अलग अलग प्रोपोर्शन में इनको मिक्स किया जा सकता है, ठीक है। अब अब हमने मिक्सचर के बारे में पढ़ा, अब उसकी प्रॉपर्टी एक बार डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले है इसमें कि मिक्सचर जो है फिजिकल प्रोसेस से बनाया जाता है। हमने पढ़ा था कि इसको केमिकल मेथड्स यूज नहीं करते हैं, ठीक है। तो उनको फिजिकल प्रोसेसेस जैसे फिल्टरेशन हो गया, इवेपोरेशन, सब्लिमेशन, मैग्नेट्स, ठीक है, इन सब प्रोसेसेस से उनको सेपरेट किया जा सकता है, ठीक है। ये जो प्रोसेसेस है हम इनको अपनी फर्दर क्लासेस में बहुत ही डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। फॉर द टाइमिंग इतना देख लीजिए, इन मिक्सचर्स को इन फिजिकल प्रोसेसेस से सेपरेट किया जा सकता है। अगर हमने उनको कंबाइन किया तो उनको हम अलग भी कर सकते हैं, ठीक है। और जो मिक्सचर है अपने ही एलिमेंट्स, जो अपने ही कॉन्स्टिट्यूएंट्स है, उन्हीं की ही जो प्रॉपर्टी है वो शो करता है। जैसे पीछे एग्जांपल लिया था सॉल्ट एंड वाटर का, ठीक है, जैसे सॉल्ट प्लस वाटर लेके सॉल्ट सोल्यूशन बना दिया था, ठीक है। तो इसका जो सोल्यूशन है वो अपने ही एलिमेंट्स यानी कि वाटर और सॉल्ट की प्रॉपर्टी शो करेगा, वो शुगर की प्रॉपर्टी शो नहीं करेगा, ठीक है। अपने ही एलिमेंट्स की प्रॉपर्टी वो है शो करता है। और इसमें ना ही कोई एनर्जी गिव आउट होती है, ना ही कोई एनर्जी इसमें एब्जॉर्ब करती है, ठीक है। इसमें मैंने सॉल्ट और वाटर का मिक्सचर बनाया तो इसमें ना ही कोई एनर्जी यूज होगी, ना ही ये सोल्यूशन कोई एनर्जी गिव आउट करेगा। तो फिजिकल प्रोसेसेस में energy is neither given out nor absorbed, ठीक है। जैसे अभी ये पिक्चर देख सकते हैं, ये एक मिक्सचर की है, इसमें बहुत सारे अलग अलग टाइप के ग्रेन्स हैं, कुछ कॉर्न है, वीट है, बार्ले है, ठीक है। इनका कोई भी डेफिनेट प्रोपोर्शन नहीं है, ये किसी भी प्रोपोर्शन में, जैसे कॉर्न ज़्यादा है, वीट कम है, तो किसी भी प्रोपोर्शन में इसको मिक्स किया जा सकता है। कोई ऐसे हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि दोनों प्रोपोर्शन किस जो एलिमेंट्स ले रहे हैं वो सेम प्रोपोर्शन में होने चाहिए, ठीक है। और जो मिक्सचर है उसका ना ही कोई फिक्स्ड मेल्टिंग पॉइंट होता है, ना ही बॉइलिंग पॉइंट होता है, क्योंकि उसमें देखो अभी हमने पीछे पढ़ा था कि वो अपने एलिमेंट्स की प्रॉपर्टी शो करता है, ठीक है। तो हर एलिमेंट का अपना एक बॉइलिंग पॉइंट होता है, अपना ही एक मेल्टिंग पॉइंट होता है। तो मीन्स उनका मिक्सचर का कोई भी ऐसा फिक्स्ड बॉइलिंग या मेल्टिंग पॉइंट नहीं होता है। और इसी बेस पे कि उनके अलग अलग बॉइलिंग और मेल्टिंग पॉइंट होते हैं, हम उसी बेस पे उसको आगे सेपरेट भी कर सकते हैं, जो हम फर्दर क्लासेस में पढ़ेंगे। अब मिक्सचर्स भी होते हैं, वो दो टाइप के मिक्सचर्स होते हैं। सबसे पहले है होमोजीनियस मिक्सचर। होमोजीनियस मिक्सचर क्या होता है कि ऐसा मिक्सचर जिसमें हम उसके पार्टिकल्स के बीच में कोई भी डिफरेंस पता नहीं लगा सकते हैं। अगर हम उस सोल्यूशन को देखें, जैसे अभी हमने सॉल्ट और वाटर का सोल्यूशन बनाया था, अगर उस सोल्यूशन को हम देखें तो उसके पार्टिकल्स के बीच में डिफरेंस पता कर सकते हो? नहीं पता कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे मिक्सचर को बोलते हैं होमोजीनियस मिक्सचर, जिसमें जो हमने एलिमेंट्स मिक्स किए हैं हम उसमें डिफरेंस पता नहीं लगा सकते हैं, ठीक है। और जितने भी होमोजीनियस मिक्सचर्स हैं उनको बेसिकली सोल्यूशन बोला जाता है। जैसे सॉल्ट सोल्यूशन हो गया, शुगर सोल्यूशन हो गया कि हमने पानी में चीनी को मिक्स कर दिया, घोल दिया उसे, तो हम उसके पार्टिकल के बीच में डिफरेंस पता लगा सकते हैं? नहीं लगा सकते हैं, अगर वो अच्छे से मिक्स हो जाए तो, ठीक है। तो ऐसे मिक्सचर को बोलते हैं होमोजीनियस मिक्सचर्स, ठीक है। इसके एग्जाम्पल ये रहे, salt solution, sugar solution, petrol, oil, ठीक है। ये सब जो है ये होमोजीनियस मिक्सचर के अंडर आते हैं। नेक्स्ट टाइप ऑफ मिक्सचर जो है वो है हेट्रोजीनियस मिक्सचर। होमोजीनियस में हमने पढ़ा कि जो जो एलिमेंट्स को मिक्स करके एक मिक्सचर बनाया गया है हम उसके पार्टिकल्स में डिफरेंस पता नहीं लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो हेट्रोजीनियस मिक्सचर है उसके जो पार्टिकल्स हैं जिनको मिक्स करके एक मिक्सचर बनाया गया है उनमें हम क्लियरली डिफरेंस पता लगा सकते हैं, हम क्लियरली अपनी नेकेड आई से उनके बीच उनके बीच में डिफरेंस पता लगा सकते हैं, ठीक है। लॉकडाउन के टाइम में घर में बैठे बैठे सबको बहुत भूख लगती होगी, मेरे को तो बहुत लगती थी भाई, ठीक है। सबसे इजी ऑप्शन क्या रहता था? नमकीन का पैकेट उठाना, ठीक है। तो जैसे अब ये पिक्चर में देख सकते हैं, ये जो नम, नमकीन है ये एक टाइप ऑफ हेट्रोजीनियस मिक्सचर है, क्योंकि इसमें जो हम क्लियरली इनके बीच में जो इसके पार्टिकल्स हैं इनके बीच में क्लियरली हम अपनी आंखों से पता लगा सकते हैं कि क्या क्या फ़र्क है इनके शेप में, इनके साइजेस में, सब में बहुत डिफरेंस होता है। तो इस टाइप के मिक्सचर को क्या बोलते हैं? हेट्रोजीनियस मिक्सचर बोलते हैं, ठीक है। और भी जैसे इसके एग्जाम्पल हैं आयरन फिलिंग और सैंड हो गया, मिट्टी में अगर थोड़े से स्क्रूज वगैरह डाल के मिक्स कर दिए तो उनके बीच में हम क्लियरली डिफरेंस पता लगा सकते हैं, देखने से ही पता चल जाएगा कि सैंड कौन सी है और स्क्रूज कौन से हैं, ठीक है। ऐसे ही शुगर या सैंड मिक्सचर, ठीक है, मिट्टी में अगर थोड़ी सी चीनी के दाने डाल दे, क्लियरली पता लगा सकते हैं चीनी के दाने वाइट वाइट कलर के होंगे, सैंड ब्राउनिश कलर का होगा, ठीक है। तो हेट्रोजीनियस मिक्सचर को हम क्लियरली अपनी नेकेड आई से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, ठीक है। और मोस्टली जितने भी मिक्सचर्स अवेलेबल होते हैं ये सारे हेट्रोजीनियस मिक्सचर होते हैं, हम इनको क्लियरली डिफरेंस पता लगा सकते हैं कि कौन सा कौन सा एलिमेंट है, कौन सा पार्टिकल कौन सा एलिमेंट है, ठीक है। तो आज का हमारा टॉपिक यहीं तक था। अब रिव्यू क्वेश्चन करने से पहले एक दो बातें मैं आपको बताना चाहूँगी। आप प्लीज़ हमारी वेबसाइट पे एक बार विजिट कीजिए, वहाँ पे बहुत सारे एमसीक्यू पैकेजेस हैं जो आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, ठीक है। और रिव्यू क्वेश्चन करते टाइम प्लीज़ वीडियो को एक बार पॉज कर लेना क्वेश्चन के बाद और इसको खुद आंसर करने की कोशिश कीजिए, जिससे आपको पता चले आपको कुछ समझ में आया है कि नहीं आया है। और अगर आपको कोई डाउट्स हैं, कोई क्वेरी है, कोई सजेशन देना चाहते हैं तो प्लीज़ उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। तो let's begin with the review questions.
सबसे पहला इसमें क्वेश्चन है, substances which can not be split into two और more further substances by usual chemical methods are called. ऐसे सब्सटेंसेस जिनको हम फर्दर स्प्लिट नहीं कर सकते हैं बाय एनी केमिकल मेथड, उन्हें क्या कहते हैं? कंपाउंड्स, मिक्सचर, एलिमेंट्स या pure compounds? They are called as elements. Next question है, elements which show some property of metals and some other property of non metals. कुछ मेटल्स की प्रॉपर्टी शो करते हैं, कुछ नॉन मेटल्स की प्रॉपर्टी शो करते हैं, उनको क्या कहते हैं? एलिमेंट्स, मेटलॉइड्स, मैटर या mixture? They are called as metalloids. Last question है, a mixture that does not have uniform composition throughout and has visible boundaries of separation, यानी कि उनकी कॉम्पोजिशन सेम नहीं होती और उनको हम क्लियरली उनके बीच में डिफरेंस पता कर सकते हैं उनके एलिमेंट्स के बीच में, उनको क्या बोलते हैं? Pure substances, homogeneous mixture, compounds बोलते हैं या heterogeneous mixture? They are called heterogeneous mixtures. Thank you for watching.